और यहां पे एक पेश्ट लेके आये थे हम इसका यूज न लास्ट वन मंद से कर रहे हैं तो सोचे इसका रिव्यू देते हैं और यहां यह पेश्ट न ग्लास एरामिक और इंडेक्शन चूले के लिए आता है और यह क्या वर्क करता है कैसे वर्क करता है वो सब आपको लेकिन यह वर्क करता है इसको न भींगा कप्रा में आपको लेना है थोरा सा जैसे पेस्ट लेते हैं और जैसे बरतन चरहते चरहते वह वाला पार्ट वाइट हो जाता है बीच वाला या फिर चोखा अगर कभी पकाए उससे वाइट हो जाता है या बरतन घीसने से चुला के उपर वाला white हो जाता है उसको ये cover करता है whiteness को ये छिपाता है और ना एक layer जैसे क्यों तर पॉलिस चरहते हैं वो पॉलिस मानिए ये पॉलिस है और ये बहुत ही अच्छा work करते है one month से हम कर रहे हैं मेरे हर week ना हम एक बार कर देते हैं एक बार करना ही करना ये बहुत ही effective है और signing भी बहुत अच्छा आता है gas में और पता ही है glass का समान है इसको clean करना है बहुत महनत वाला काम है और ये एक layer चरह जाता है उसके बाद तो क्या clean दिखता है देख रहे हाथ भी दिख रहा है ये बहुत ही अच्छा अगर यहां Germany में अगर आप चुला इंडिया में भी इंडेक्शन मिलता है तो ये लिक्विड अगर मिले तो यूज कर सकते हैं जिसका review या फिर कहीं भी अगर आप मेरे वीडियो को देख रहे है तो ये वाला liquid जरूर लेकर आईगा ये यह बहुत effective है और आपको करना कुछ नहीं भींगा कप्रा में लेकर जहां जहां white पार्ट है ना उसको आपने regular अगर कीजेगा ना वीक में हर मंद हर वीक करते रहेगा तो वह एरिया ना डार्क हो जाता है और signing भी बहुत अच्छा आता है तो हमको बहुत अच्छा लगा पहले तो ला है ना चिमनी में समझे तो यह छोटा सा वीडियो था information के यह जो कि यह जब भी हम कोई समान लाते है ना अगर मेरे को अच्छा लगता है तो हम चाहते हैं कि आप लोग को बता दे ता कि आपके लिए योज़फूल हो और आप लोग भी खरीद सकें क्या बहुते हैं